दोस्तों Pivot Table तो हम सभी यूज़ करना जानते हैं, बट Pivot Table के अंदर छुपी हुई कुछ ऐसी अमेजिंग सेटिंग्स हैं जिसके बारे में केवल 10% लोग ही जानते हैं और इन सारे सेटिंग्स का यूज़ करके आपका काम और भी आसान हो जाने वाला है। और मैं गारंटी लेता हूं अगर आपने ये वीडियो लास्ट तक देखा तो आज आप कुछ नया सीख कर जाने वाले हो। तो आइए वीडियो को आरंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा एक्सेल से जुड़ी टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ नया सीखने को लगातार। अगर आपने अभी तक बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो आइए वीडियो की ओर मूव करते हैं। दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं यहाँ कस्टमर नेम दिया है, कंपनी दिया है, रिचार्ज इन 2015 है एंड रिचार्ज इन 2016 है। इस पर मैं पाइवट अप्लाई करूँगा, इंसर्ट पे जाऊँगा, Pivot Table जाऊँगा और मैं एग्जिस्टिंग वर्कशीट लूँगा और लोकेशन में लूँगा यहाँ पे। दोस्तों अगर आपको Pivot Table नहीं आता तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, जहां आपको बेसिक टू एडवांस सारे Pivot Table के लेसन दिए गए हैं, आप इजीली सीख सकते हैं, वो भी फ्री में। ठीक है, तो मैं ओके करूंगा। जैसे मैं ओके करूंगा, अब मैं क्या करूंगा, कंपनी नेम को लूँगा रो सेक्शन में, रिचार्ज इन 2015 को वैल्यू सेक्शन में एंड रिचार्ज इन 2016 को वैल्यू सेक्शन में। इतना मैंने किया। अब मैं आपको सारी सेटिंग्स कवर करने वाला हूं। आज आप कुछ नया सीखने वाले हैं तो प्लीज़ पेशेंस बनाए रखिए, वीडियो को स्किप मत करिएगा। राइट क्लिक, जैसे ये एयरटेल लिखा है, मैं इस पर क्लिक करूंगा और राइट क्लिक करूंगा तो सबसे पहला ऑप्शन आता है मेरा कॉपी। पता है मुझे आपको ये आता है, अगर आपको आता है तो प्लीज़ पेशेंस बनाए रखिए, क्योंकि ये बिगिनर्स को हो सकता है कि ना आता हो, इसलिए मैं इसे कवर कर रहा हूँ। ठीक है, तो मैंने किया कॉपी, तो अभी आप देखेंगे जो मेरा सेल्स जिस पे मेरा कर्सर था वो कॉपी हो चुका है। अगर मुझे पूरा कॉपी करना है तो इस रेंज को मैं माउस से सेलेक्ट करूँगा, राइट क्लिक करूँगा और कॉपी करूँगा, और मैं यहाँ से न्यू शीट इंसर्ट करूँगा प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके, और यहाँ मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करके पेस्ट कर दूँगा। इसे आप कंट्रोल we के द्वारा भी पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, और कंट्रोल सी से कॉपी भी कर सकते हैं, राइट। इतना आपको क्लियर है। तो चलिए अपने दूसरे ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट सेल्स पे जाएंगे तो यहाँ आपको देखिए number, alignment, font, border, fill, protection. ठीक है, तो इसमें नंबर का यूज़ हमारा नहीं पड़ता इस Pivot Table के अंदर, तो हम इसको स्किप करेंगे। अलाइनमेंट, इसमें आप क्या कर सकते हैं, टेक्स्ट का डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट को अलाइनमेंट दे सकते हैं। और कैसे दे सकते हैं, जैसे मान लीजिए हॉरिजॉन्टल फॉर्म है, वर्टिकल फॉर्म है। अगर आप हॉरिजॉन्टल सेंटर आपने किया, वर्टिकल भी सेंटर में किया, तो आपका टेक्स्ट क्या होगा, सेंटर में हो जाएगा। मैं आपको और क्लियर समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए आपने यहाँ कोई टेक्स्ट लिखा, ठीक है, और अभी आपने इसे छोड़ दिया, तो अब मैं राइट क्लिक करूँगा, फॉर्मेट सेल्स पे जाऊँगा, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, हॉरिजॉन्टल फॉर्म में मैं क्या करूँगा, सेंटर कर दूंगा, तो आप ओके करूँगा तो ये देखिए मेरा ये सेंटर में आ गया। यानी जो आपका विड्थ होता है वो होता है हॉरिजॉन्टल फॉर्म, और जो आपकी लेंथ होती है यानी लंबाई वो होता है वर्टिकल फॉर्म। ठीक है, अभी मैं इसको रो की हाइट बढ़ा देता हूँ, तो अभी आप देख रहे हैं हमारा हॉरिजॉन्टल फॉर्म वाला सेंटर में आया, वर्टिकल वाला अभी मेरा सेंटर में नहीं है। तो मैं फिर से फॉर्मेट सेल्स पे जाऊँगा, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, वर्टिकल को भी देखिए मैं सेंटर में करूँगा तो ये देखिए मेरा वर्टिकल भी सेंटर में आएगा। तो इस अकॉर्डिंग आप अपना यहाँ टेक्स्ट का अलाइनमेंट इस फॉर्मेट सेल्स के द्वारा कर सकते हैं। जैसा भी आप करना चाहते हैं यहाँ से चूज कर सकते हैं और टेक्स्ट का अलाइनमेंट उस अकॉर्डिंग कर सकते हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों का, ठीक है। ओरिएंटेशन से आप टेक्स्ट का डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं, 90 डिग्री, 180 डिग्री, 360 डिग्री, ठीक है, 40 डिग्री, जैसा भी आप रखना चाहें टेक्स्ट का डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं अभी ऐसे करूँगा तो अभी आप देखेंगे मेरा टेक्स्ट देखिए ऐसे हो गया, आप देख रहे हैं। मैं फिर से राइट क्लिक करूंगा, फॉर्मेट सेल्स पे जाऊंगा तो यहाँ से आप टेक्स्ट की सारी सेटिंग कर सकते हैं, टेक्स्ट का अलाइनमेंट चेंज कर सकते हैं पूरा ये ऑप्शन। फॉन्ट में आप क्या कर सकते हैं, फॉन्ट का कलर चेंज कर सकते हैं टेक्स्ट का, जैसे मैं ये लूँगा, बोल्ड करूँगा, साइज यहाँ से बढ़ा सकते हैं और यहाँ फॉन्ट के नेम भी आप चेंज कर सकते हैं। तो ओके करूँगा तो अभी आप देखिए फॉन्ट का नेम, साइज, कलर सब चेंज हो चुका है, ठीक है। फिर मैं राइट पे जाता हूँ, फॉर्मेट सेल्स पे जाता हूँ, यहाँ से आप बॉर्डर लगा सकते हैं, टेक्स्ट के चारों तरफ बॉर्डर लगाना, आउटलाइन बॉर्डर लगाना तो आप आउटलाइन बॉर्डर यहाँ से क्लिक करके लगा सकते हैं। यहाँ आपको लाइन की स्टाइल दी गई है, जो सा लाइन आप चूज करेंगे वो आपका बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। ओके करेंगे, ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ बॉर्डर अप्लाई हो चुका है, ठीक है। उसी तरह आपका ये फिल है, आप इसके अंदर कलर भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। इस पर मैंने कलर ये वाला चूज किया, ओके किया, तो अभी आप देखिए इसके अंदर कलर फिल हो चुका है, ठीक है। अगर आप पूरे रेंज में सेटिंग अप्लाई करना चाहते हैं तो इस पूरे रेंज को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट सेल्स में जाएंगे। अब आपका यहाँ अलाइनमेंट है, आप यहाँ सेंटर सबको कर सकते हैं, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों को सेंटर में कर सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट डायरेक्शन आप यही रहने दीजिए। फॉन्ट का कलर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से कलर भी चूज कर सकते हैं, जैसे मैं ग्रीन कर लेता हूँ। बॉर्डर यहाँ दे देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, जैसे मैं लाइन थिक लूँगा और यहाँ आउटलाइन बॉर्डर पर क्लिक कर दूँगा तो अभी क्या होगा, मेरा आउटलाइन बॉर्डर लग जाएगा, ठीक है। मैं कलर फिल करना चाहता हूँ तो मैं लाइट येलो ले लेता हूँ और ओके करूँगा तो देखिए ये मेरी पूरी सेटिंग अप्लाई हो गई, ठीक है। आप देख रहे हैं हमारा बॉर्डर भी लग चुका और ये टेक्स्ट का कलर भी हो चुका है, सारा कुछ अप्लाई हो चुका, फॉन्ट की साइज भी बढ़ चुकी है। इसको आप यहाँ से भी ऑपरेट कर सकते हैं, ये जो होम वाला सेक्शन है यहाँ भी आपको देखिए बॉर्डर की स्टाइल दी गई है, कलर भी दिया है, यहाँ से भी आप चूज कर सकते हैं अपने Pivot Table को और भी अट्रैक्टिव दिखाने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, राइट क्लिक करते हैं, रिफ्रेश। रिफ्रेश आपका क्या है, जैसे अभी आप देख रहे हैं Airtel, BSNL, Idea, Jio, Airtel, Vodafone है, ठीक है, राइट। यहाँ मैं कोई दूसरा नेम कंपनी का डालता हूँ, जैसे मैं डाल देता हूँ हच, HUTCH, ठीक है। तो यहाँ मैंने हच लिख दिया है, ठीक है, लेकिन आप देख रहे हैं यहाँ हच कहीं भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसे मुझे अपडेट करने के लिए हमें राइट क्लिक करना पड़ेगा और रिफ्रेश करना पड़ेगा। तो आप देखिए ये हमारा हच भी ऐड हो चुका है, आप देख रहे हैं ऐड हो चुका है, ठीक है। और आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे मान लीजिए आपने यहाँ कुछ नया कुछ लिखा, जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ अंकिता कुमारी, जैसे मैंने लिखा, ठीक है, और यहाँ मैंने दे दिया हच, ठीक है, और यहाँ मैंने दे दिया seven ninety, seven eighty nine, eight ninety, right. ये मैंने यहाँ इतना कर दिया। यहाँ मैं दूसरा कुछ ले लेता हूँ, हच की जगह मैं डाल देता हूँ।
जैसे मैं यहाँ लिख दिया पोस्ट पेड, मैंने लिख दिया, ठीक है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो अभी आप देख रहे हैं कि हमारे यहाँ पोस्टपेड नहीं आ रहा, तो इसके लिए हमको इस पर क्लिक करना है और Pivot Table एनालाइज पे जब आप जाएंगे तो यहाँ आपको चेंज डेटा सोर्स दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और आपको अपना रेंज सेलेक्ट करना है। देखिए क्योंकि आपने जब Pivot Table अप्लाई किया था तो आपका रेंज यहाँ से लेके यहाँ तक था, ठीक है। तो इसको चेंज करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, शिफ्ट के साथ डाउन एरो प्रेस करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा, पहला चीज़ ये। या तो आप क्या कर सकते हैं, अपने माउस से इस पूरे रेंज को ऐसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ तक, ठीक है। तो आपका रेंज पूरा यहाँ देखिए सेलेक्ट हो चुका है और ओके करेंगे तो आप देखिए ये अपडेट हो चुका है। आप देख रहे हैं ये हमारा पोस्टपेड भी यहाँ आ चुका है। तो ये चीज़ होता है। अगर आपका नहीं आता तो आप क्या कर सकते हैं, रिफ़्रेश भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने Pivot Table अप्लाई किया, इसमें कुछ चेंजेज किए हैं, तो इसको अपडेट करने के लिए आपको बस जस्ट रिफ़्रेश करना होगा, तो ये Pivot Table तुरंत अपडेट हो जाएगा आपके डेटा के अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। ये इसमें आप कुछ नया सीखेंगे, ध्यान से देखिएगा। जैसे अभी मान लीजिए मेरा कर्सर यहाँ पे है, ठीक है। अभी मैं इस पर जाऊँगा सॉर्ट पे, सॉर्ट ए टू जेड करूँगा तो अभी आप देखेंगे हमारा ए टू जेड सॉर्ट हो गया अल्फ़ाबेटिकल, राइट। फिर मैं जाऊंगा जेड टू ए करूंगा तो मेरा जेड टू ए के अकॉर्डिंग सॉर्ट हो गया है, यानी आप बोल सकते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो गया और ए टू जेड था हमारा असेंडिंग ऑर्डर, राइट। फिर मैं जाऊंगा, अभी आपको देखिए यहाँ मोर सॉर्ट ऑप्शन दिख रहा है, इस पर मैं क्लिक करूंगा तो अभी आपके देखिए इसमें ऑप्शन क्या है, असेंडिंग है। असेंडिंग में आप क्या कर सकते हैं, असेंडिंग में जैसे आप सम ऑफ रिचार्ज इन 2015 में करना चाहते हैं तो इसमें क्या होगा, इसका असेंडिंग that means ये हुआ कि स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, ठीक है। तो इसमें जैसे मैं क्लिक करूंगा ओके, तो आप देखिए हमारा वैल्यू 2015 में स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट हो गया, राइट। फिर मैं इसमें जाऊंगा, सॉर्ट जाऊंगा, मोर ऑप्शन में जाऊंगा। अभी मैं इसमें क्या करूंगा, अभी आप देखिए मैं इस पर अप्लाई करूंगा सम ऑफ रिचार्ज इन 2016 में, तो अभी आप देख रहे हैं हमारा वैल्यू एस टाइप से है। तो इसमें मैं जब सॉर्ट करूंगा असेंडिंग ए टू जेड में, तो यानी ये हो जाएगा स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट। ओके करूंगा तो अभी आप देखिए हमारा ये स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट 2016 के अकॉर्डिंग डेटा सॉर्ट हो चुका है, राइट। फिर सॉर्ट में चलते हैं, मोर सेटिंग में जाते हैं। फिर यहाँ आपको देखिए इसमें आपको मल्टीपल ऑप्शन है, जितनी आपकी वैल्यू यहाँ आएगी वहाँ सारी वैल्यू आपको यहाँ दिखती रहेगी आपकी, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आप डेटा सॉर्ट कर सकते हैं यहाँ से भी। उसके बाद आपको ये डिसेंडिंग ऑर्डर में, अगर आप डिसेंडिंग ऑर्डर भी करना चाहते हैं तो इसमें भी आपको देखिए 2015 है, 2016 है, किसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ से चूज करिए और ओके करेंगे तो अभी आपका क्या हो जाएगा, लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट हो जाएगा। टेक्स्ट में अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, अल्फाबेटिकल चलेगा। वैल्यू में अप्लाई करेंगे तो लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट होगा और स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट होगा, ठीक है। ए टू जेड मतलब स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट हुआ और जेड टू ए मतलब लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट हुआ। तो इस पर जैसे मैं ओके करूंगा तो अभी आप देखिए हमारा लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट के अकॉर्डिंग सॉर्टिंग हो चुका है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। उसके बाद हमारा ये ऑप्शन आता है आपका, मोर ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ आपको आता है एक manual, you can drag items to rearrange them, यानी आप मैनुअल रीअरेंज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, मैं ओके करूंगा तो अभी आप देखेंगे मैं इस पर क्लिक करूंगा, एयरटेल है मेरा, मैं इस पर जब फोर टाइप का एरो आपका बनेगा, इसको होल्ड करना है माउस से और जहाँ भी आप रखना चाहते हैं, जैसे मैं आइडिया के नीचे रखूँगा तो आइडिया के नीचे देखिए एक डार्क लाइन बन रही है, मैं इस पर छोड़ूंगा तो अभी आप देखिएगा एयरटेल हमारा आइडिया के नीचे आ जाएगा। आप देख रहे हैं एयरटेल हमारा आइडिया के नीचे आ चुका। अगर मान लीजिए हच को हमको आइडिया के नीचे करना है तो जब इस टाइप से फोर टाइप का एरो बने तो इसको होल्ड करना है माउस से, और जब डार्क लाइन बनने लगेगी तो आइडिया के नीचे, तो मैं छोड़ दूंगा तो अभी आप देखिए हच मेरा आइडिया के नीचे आ चुका है। तो इस तरह आप मैनुअली भी इसे रीअरेंज कर सकते हैं। इनफैक्ट ये पूरा आपका रीअरेंज होगा एक साथ। जैसे आपको देख लीजिए, जैसे मैंने हच सेलेक्ट किया, 456 है, 343 है, तो मैं इसको सेलेक्ट करूंगा और एयरटेल के नीचे आऊँगा तो आप देखेंगे हच हमारा 456 343 यहाँ भी आ चुका है। तो ये पूरा एक साथ रीअरेंज होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा आता है फिल्टर। इसमें आप दोस्तों कुछ नया सीखेंगे ज़रूर, आप देखिए ध्यान से देखिएगा, स्किप मत करिएगा। कीप ओनली सेलेक्टेड आइटम्स, तो अभी आप देख रहे हैं मेरा बीएसएनएल पे है, तो मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो अभी आप देखिए मेरे पास सिर्फ बीएसएनएल रहेगा, राइट। तो मैं कंट्रोल जेड फिर से करूँगा, फिर से मैंने गया इस फिल्टर पे। दूसरा क्या हमारा हाइड सेलेक्टेड आइटम्स। मान लीजिए आपने इस यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट किया और इसको हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ फिल्टर पे जाइए और हाइड सेलेक्टेड आइटम कर दीजिए, तो देखिए यहाँ से हाइड हो चुका है। अब दोस्तों अगर आप फिल्टर क्लियर करना चाहते हैं तो एक शॉर्टकट की मैं आपको बताता हूँ, अल्ट एच एस सी प्रेस करेंगे तो आपका फिल्टर क्लियर हो जाएगा। आप देख रहे हैं फिर से हमारा डेटा आ चुका है। अगर कंट्रोल जेड से भी आप कर सकते हैं और इस शॉर्टकट की के द्वारा भी परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। अब उसके लिए मैं क्या करूंगा, इस कस्टमर नेम को यहाँ रो पे लूँगा और ठीक है इस टाइप से मैंने कर लिया। राइट क्लिक करूंगा, फिल्टर पे जाऊंगा। अब आपके सामने आता है ये टॉप टेन। टॉप टेन क्या है दोस्तों, बहुत से लोग तो इस ऑप्शन के बारे में नहीं जानते, इसलिए क्या करते हैं Pivot Table को अलग कॉपी करते हैं, दूसरे शीट में ले जाते हैं और वहाँ टॉप टेन, बॉटम फाइव या टॉप फाइव वैल्यू निकालते हैं, डेटा के ऊपर वर्क करते हैं, जबकि हमारे Pivot Table में ही ये सारे फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। जैसे मैंने यहाँ लिया टॉप और यहाँ मैंने किया फाइव, ठीक है, टॉप फाइव। अब मैंने यहाँ सेलेक्ट किया आइटम, उसके बाद मुझे किस वैल्यू के ऊपर परफॉर्म करना है, तो यहाँ जो भी आपकी वैल्यू रहेगी जितनी भी सारी वो दिख जाएगी यहाँ पे इस ऑप्शन में दिखने लगेगी। तो अभी मेरे पास दो वैल्यू है, आप देख रहे हैं, तो सम ऑफ रिचार्ज इन 2015 दिख रही है एंड रिचार्ज 2016। तो मुझे चाहिए 2015 के अकॉर्डिंग, तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। तो अभी आप देखेंगे जैसे मैं टॉप फाइव करूँगा, ओके किया मैंने, तो मेरे पास 2015 के अकॉर्डिंग टॉप फाइव वैल्यू आ जाएगी। आप देखिए ये मेरे पास आ गई, आप देख रहे हैं, ठीक है। चलिए मैं नेक्स्ट चलता हूँ, फिर से मैं टॉप टेन पे गया। अगर मान लीजिए मैं टू यहाँ 2016 सेलेक्ट करता हूँ तो, तो मेरे पास 2016 के अकॉर्डिंग टॉप फाइव वैल्यू आ जाएगी। आप डायरेक्ट यहीं से टॉप फाइव टॉप टेन वैल्यू निकाल के किसी को भी प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। इसी तरह आप बॉटम भी कर सकते हैं, जैसे बॉटम फाइव यहाँ मैंने वैल्यू लिया कितना, इसके ऊपर लिया 2015 के ऊपर, ओके। तो आप देख रहे हैं मेरे पास बॉटम फाइव आ चुकी है। अगर दोस्तों आप इसे सॉर्टिंग करना चाहते हैं कि स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट या लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, सॉर्ट पे जाएंगे आप और मोर सॉर्ट ऑप्शन पे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप असेंडिंग करेंगे, यहाँ ए टू जेड आपको चाहिए, आप यहाँ वैल्यू सेलेक्ट करेंगे 2015 और ओके कर देंगे। तो अभी आप देखिए आपका ए टू जेड हो गया, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट सॉर्टिंग हो गई। तो इस तरह आप अपने अकॉर्डिंग परफॉर्म कर सकते हैं। आपको Pivot Table को कॉपी करके दूसरी जगह पेस्ट करके वहाँ डेटा के ऊपर वर्क करने की जरूरत नहीं है, सारा कुछ यहीं हो जाने वाला है, बस आपको ऑप्शन पता होना चाहिए। तो उम्मीद है वीडियो आपको काफ़ी पसंद आ रहा होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अपने नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। अब मैं इस फिल्टर को क्लियर करने के लिए शॉर्टकट की मैंने आपको बताया था अल्ट एच एस सी दाबूंगा तो मेरा फिल्टर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। मैं फिर से राइट क्लिक करूंगा और जाऊंगा ये लेवल फिल्टर। लेवल फिल्टर क्या है आपको बता देता हूं। जैसे मान लीजिए इसमें मेरे तीन ऑप्शन क्लियर हैं, क्योंकि मेरा अभी आप देख रहे हैं मेरा कर्सर क्या है, टेक्स्ट के ऊपर है, ठीक है। तो ये जो लेवल फिल्टर मेरा अप्लाई होगा टेक्स्ट के अकॉर्डिंग अप्लाई होगा। तो इसमें मेरा तीन इंपॉर्टेंट है, क्या है आप देखिए, एक तो हमारा है यहाँ बिगिंस विथ, ठीक है, एक है हमारा एंड्स विथ, एक है हमारा कंटेंट्स। तो ये क्या है तीनों मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने बिगिंस विथ की, अगर आपको इस तरह रिक्वायरमेंट पड़ती है तो आप इस तरह भी फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपको हेल्प करेगा आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। तो बिगिंस विथ में मैं लिखूँगा क्या, जैसे मैंने लिखा, आप देखिए मैंने लिखा ए एन लिखा, मैं चाहता हूँ कि जो टेक्स्ट ए एन से स्टार्ट हो रहे हैं वो मेरे सामने आ जाएँ, तो मैं ओके करूँगा। तो देखिए ए एन से जितने भी मेरे पास टेक्स्ट हैं वो सामने आ गए और उनकी वैल्यू भी मेरे सामने आ गई, ठीक है। फिर से मैं जाऊंगा फिल्टर पे, लेवल फिल्टर पे जाऊंगा। अब यहाँ मेरा दूसरा आता है क्या, एंड्स विथ। एंड्स विथ में मैं क्या करूँगा, जैसे मैं दे दूँगा, जैसे मैंने दिया ए एन और ओके किया, तो जो हमारे टेक्स्ट ए एन से फिनिश हो रहे थे, एंड हो रहे थे, वो हमारे सामने आ जाएंगे और उनके डेटा भी हमारे सामने आ जाएंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग, आपको लगता है कि मुझे इस हिसाब से करना है डेटा को फिल्टर, तो आप अपने अकॉर्डिंग फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं फिर से जाऊंगा इस फिल्टर लेवल फिल्टर में, ठीक है। लेवल फिल्टर्स में जाने के बाद मैं लास्ट ऑप्शन आपको बता रहा हूँ, कंटेंट्स। इसमें क्या है कि जैसे मान लीजिए मैंने लिखा ओ, तो ये क्या होगा, जितने भी टेक्स्ट में ओ मिले जुले होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। जैसे ओके किया तो अभी आप देखिए पूजा, गोलू में भी ओ है, रोहन में भी ओ है, मोहन में भी ओ है, यानी इतने ही सारे टेक्स्ट इसको मिले जिसमें ओ मिला जुला है। तो इस तरह आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसे भी परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक और ऑप्शन इसके करके दिखाता हूँ। लेवल फिल्टर पर गया, मैंने फिर से कंटेंट सेलेक्ट किया और यहाँ जैसे मैंने दे दिया ए एम, जैसे मैंने दिया, तो ये क्या करेगा, जितने भी आपके डेटा हैं उसके अंदर देखेगा कि कितने टेक्स्ट में ए एम मिला जुला है और उस वैल्यू को आपके सामने लाकर रख देगा। जैसे मैंने ओके किया तो अभी आप देखिए अमृत मनी, इसमें ए एम दिखा, इसमें ए एम दिखा, इसमें ए एम दिखा और इसमें ए एम, तो ये आपके सामने ला के रख देगा। तो इस हिसाब से आप फिल्टर को अप्लाई कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। दोस्तों मुझे तो नहीं पता आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, लेकिन मैं आपको ये सेटिंग समझा दे रहा हूँ कि बहुत से लोग को तो ये सेटिंग्स ही नहीं पता होती और Pivot Table अप्लाई करने के बाद भी उनको प्रॉब्लम होती है। अगर आपको ये सेटिंग्स पता होंगे तो आप अपने वर्क को और तेज़ी से फिनिश कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। फिर से मैं फ़िल्टर पे जाऊंगा, यहाँ आपका आता है वैल्यू फिल्टर। ये जो लेवल फिल्टर है दोस्तों, ये आपका टेक्स्ट पे अप्लाई होगा, जो आपके टेक्स्ट है उसके अकॉर्डिंग डेटा को फिल्टर करेगा, ठीक है। और ये जो वैल्यू फिल्टर है ये क्या करेगा, आप देखिए इसमें क्या है आपका, जैसे मान लीजिए मुझे इसके अकॉर्डिंग फिल्टर अप्लाई करना है 2015 के अकॉर्डिंग, और यहाँ आप क्या चाहते हैं, जैसे इक्वल्स वैल्यू चाहते हैं, जैसे यहाँ 500 लिख सकते हैं तो 500 की इक्वल्स जो वैल्यू होगी आपके सामने ला के रख देगा। मैं आपको एक इसमें अप्लाई ऑप्शन करूँगा, बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट आप वैसा चूज करके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं क्या करूँगा, ग्रेटर देन मैं लेता हूँ, ठीक है, ग्रेटर देन, मैं ग्रेटर देन क्या कर देता हूँ 500, तो 500 से जितनी भी ग्रेटर देन वैल्यू होगी वो आपके सामने आ जाएगी, और इसके अकॉर्डिंग 2015 के अकॉर्डिंग, क्योंकि मैंने इसे सेलेक्ट किया। अभी आप देखिए तो ये देखिए 500 से जितनी भी ऊपर वैल्यू थी आपके सामने आ गई। इस तरह आप बिटवीन भी चूज कर सकते हैं, इसमें ऑप्शन दिया गया है। इसमें आपको जाना है फिल्टर पे फिर से, ठीक है, और वैल्यू फिल्टर पे आप जाएंगे और यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ आपको बिटवीन वैल्यू भी दी गई है, ये देखिए इस बिटवीन। तो बिटवीन में आप करेंगे जैसे थ्री फोर हंड्रेड से जैसे फाइव हंड्रेड तक की वैल्यू आपको चाहिए या नाइन हंड्रेड तक की, तो अभी आप ओके करेंगे तो आप देखेंगे 2015 में 400 से 900 के बीच की वैल्यू आपके सामने आ गई। आप देख लीजिए यहाँ से, है ना, तो ये वैल्यू आपके सामने आ जाएगी। फिर से मैं जाऊँगा फिल्टर में, वैल्यू फिल्टर में, ठीक है। इसी तरह आप यहाँ 2016 के अकॉर्डिंग भी परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ बहुत सारी कैटेगरी दी गई है जो आपके वर्क को और भी आसान बना देगी, ठीक है। तो इस तरह आप इस सेटिंग्स का यूज करके अपने वर्क को और तेज़ी से फिनिश कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। उसके लिए मैं क्या करूँगा, इसको शो फील्ड करूँगा और क्या करूँगा, अब मैं कंपनी को ले लूँगा यहाँ, ठीक है। कंपनी को मैं इसके ऊपर ले लूँगा, ठीक है। इस तरह मेरे पास ऑप्शन आ गए, ठीक है। तो आप चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। अभी आप देख रहे हैं यहाँ सब टोटल कंपनी लिखा है, ठीक है। इस पर मैं जैसे टिक हटाऊंगा तो अभी आप देखेंगे यहाँ जो सब टोटल होके आ रहा था, जैसे एयरटेल का जैसे ये फोर हंड्रेड और फोर थर्टी आप देख रहे थे कि एट हंड्रेड थर्टी था। जैसे अभी देखिए मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप देखिए ये, तो ये ऑप्शन हट जाएगा सब टोटल का, राइट। इसका कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप कर सकते हैं। तो ये जो आपके सामने स्क्वायर टाइप के आइकन दिख रहे हैं, इसे हम बोलते हैं एक्सपैंड एंड कोलैप्स बटन, ठीक है। तो इसे हम कैसे यूज करेंगे, जैसे राइट क्लिक किए आप तो ये आपके सामने आ रहा है, ठीक है। जैसे अभी आप एक्सपैंड करेंगे तो ये तो हमारा ऑलरेडी एक्सपैंड है, आप देख रहे हैं। लेकिन मैं इस पर राइट क्लिक करूंगा और अभी जब मैं इस पर कोलैप्स करूंगा तो अभी आप देखेंगे मेरा सिर्फ एयरटेल वाला ही कोलैप्स होगा। आप देखें कोलैप्स हुआ, राइट क्लिक करूंगा, फिर से जाऊंगा इस पर और एक्सपेंड करूंगा तो एयरटेल वाला ही मेरा एक्सपेंड होगा, ठीक है। अगर हम एक साथ सारे को कोलैप्स करना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ सेलेक्ट करेंगे कोलैप्स एंटायर फील्ड, तो आप देखेंगे एक साथ ये कोलैप्स हो चुके हैं, ठीक है। अगर आपको एक साथ सबको एक्सपेंड करना है तो आप राइट क्लिक करेंगे और इसको यहाँ से एक्सपेंड करेंगे, एक्सपेंड एंटायर फील्ड, तो एक साथ आपका सारा एक्सपेंड हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ मैनुअली भी क्लिक करके परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे अभी आप मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये आप देखेंगे कोलैप्स हो जाएगा, इस पर क्लिक करूँगा तो एक्सपेंड हो जाएगा। तो इस तरह आप मैनुअली भी क्लिक करके इसको कोलैप्स कर सकते हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं इस तरह भी आप कर सकते हैं ये सारे को, राइट। अब चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं।
ये सारे ऑप्शन आपके क्लियर हैं। ये आपको जैसे जिस कर्सर पे आपका सेल रहेगा उसके अकॉर्डिंग वर्क करेगा ये ये और ये पूरा इंटायर फील्ड पे वर्क करेगा। जैसे इस पर अभी कोलैप्स करेंगे तो ये देखिए आपका पूरा इंटायर फील्ड कोलैप्स हो गया। अगर आप अभी मैं इस पर एक्सपेंड करूंगा तो इंटायर फील्ड तो एक साथ हमारा ये एक्सपेंड हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा आता है ये ग्रुप। ग्रुप क्या है और अनग्रुप क्या है ये मैं आपको समझा देता हूँ। उसके लिए मैं क्या करूँगा, इसको एक साथ इसको एक्सपेंड कर लूँगा, सॉरी कोलैप्स कर लूँगा। अगर मान लीजिए आपको यहाँ से यहाँ तक का एक ग्रुप बनाना है, अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो रेंज सेलेक्ट करिए जहाँ तक आप ग्रुप बनाना चाहते हैं, ठीक है। रेंज मैंने सेलेक्ट कर लिया, राइट क्लिक किया और ग्रुप कर देंगे तो ये देखिए एक ग्रुप हो गया। तो आप इसे एक्सपेंड कर सकते हैं, कोलैप्स एक्सपेंड दोनों कर सकते हैं, ठीक है। और इसको हटाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करिए, कर्सर पे अपना कर्सर यहाँ पे रखिए और राइट क्लिक करके अनग्रुप करिए तो ये अनग्रुप हो जाएगा, राइट। तो दोस्तों बाकी जो हमारे नेक्स्ट ऑप्शन है, ये मूव, ये सारे ऑप्शन ये हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। अभी तक के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा।